अस्सलाम viewers, welcome to the Students Platform. Viewers, आज हम पढ़ेंगे PSY512 Gender Issues in Psychology के लेसन नंबर 31 को। इससे पहले कि लेसन स्टार्ट करें, आप लोगों से रिक्वेस्ट है मेरे चैनल सब्सक्राइब कर दें, साथ ही बेल के आइकन को भी प्रेस कर दें। आइए आपके लिए चलते हैं वीडियो की जानिब। जेंडर हेल्थ एंड एजिंग, बिल्कुल Short सा लेसन है आपका ये। इसके अंदर हम सबसे पहले देखते हैं कि वाई वुमेन लिव लॉन्गर, यानी कि हमने ऊपर पिछले लेसन में बिल्कुल एंड पे मैंने आपको बताया था कि डब्ल्यू एच ओ के मुताबिक जो औरतें होती हैं इनकी एवरेज लाइफ मर्दों की निस्बत कुछ ज़्यादा होती है। तो इसकी क्या वजह है? यानी कि एवरेज बेसिस पर औरतें मर्दों से ज़्यादा देर तक ज़िंदा रहती हैं, इनका लाइफ स्पैन मर्दों के मुकाबले में ज़्यादा है। आमतौर पर ऑन एवरेज औरतों मर्दों से छः से आठ साल तक ज़्यादा उम्र पाती हैं। पहली चीज़ है जेनेटिक प्रोटेक्शन। फीमेल में एक हार्मोन एस्ट्रोजन पाया जाता है जो मुख्तलिफ बीमारियों के ख़िलाफ़ प्रोटेक्ट करता है। दूसरा, इनमें एक एक्स क्रोमोसोम मर्दों से ज़्यादा होता है। जिस तरह आखिरी क्रोमोसोम है जो ना 23 नंबर पे के पेयर पे औरतों में एक एक्स एक्स पाया जाता है, दो, एक एक्स और दूसरा भी एक्स होता है। मर्दों में एक एक्स और दूसरा वाई होता है। तो औरतों में क्या है कि एक एक्स जो है मर्दों की निस्बत ज़्यादा पाया जाता है क्योंकि उसकी जगह मर्दों में वाई होता है। तो ये चीज़ भी ना उनके अंदर मुदाफ़त पैदा करती है, बीमारियों के ख़िलाफ़ लड़ने में उनकी Help करती है। नेक्स्ट चीज़ है बिहेवियरल फैक्टर। बहुत से ऐसे बिहेवियर्स हैं जिनमें मर्द औरतों की निस्बत ज़्यादा इन्वॉल्व होते हैं और इन्हें डेथ की तरफ ले जाते हैं। मर्द औरतों की निस्बत ज़्यादा सिगरेट पीते हैं, ज़्यादा अल्कोहल का इस्तेमाल करते हैं और इनसे कैंसर, रेस्पिरेटरी डिजीज़ वगैरह पैदा होती हैं। लड़ाई झगड़ों में मर्द ज़्यादा इन्वॉल्व होते हैं, इसलिए इनकी डेथ के चांसेस भी बढ़ जाते हैं। व्यूअर्स, ये हमारा आज का लेसन था, बिल्कुल Short सा lesson 31। I hope I made it clear. Comment box में कमेंट के ज़रिए ज़रूर बताइएगा कि आप लोगों को मेरे लेसन्स, मेरी वीडियोस जो हैं कितनी हेल्पफुल साबित हो रही हैं। उसके अलावा जितने भी टॉपिक्स के रिलेटेड मैंने वीडियोस बनाई हैं, जितने भी सब्जेक्ट के रिलेटेड वीडियो बनाई हैं, वो आप लोगों के लिए Exams में किस हद तक हेल्पफुल साबित होती हैं। मिलते हैं जल्दी अपने नेक्स्ट लेसन में। टिल देन टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।